नमस्कार दोस्तों, सभी का धमाकेदार स्वागत है आज के इस वीडियो में। आ, किसान भाइयों, आइए देख लेते हैं इंदौर मंडी से प्याज की रिपोर्ट। देसी प्याज, नया प्याज आ, दोनों की रिपोर्ट हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। सो, सबसे पहले रिक्वेस्ट है दोस्तों, आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है ना, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, पास है बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कीजिएगा ताकि वीडियो के डेली जो है नोटिफिकेशन आपको समय से मिलते रहें। दोस्तों बात करें इंदौर मंडी प्याज के भाव की, आ, सबसे पहले दोस्तों आवकों की अगर हम बात करें तो देसी प्याज में आवक रही है करीबन चालीस हज़ार कट्टों के समथिंग। वहीं दोस्तों अगर बात करें मार्केट की तो मार्केट समान देखने को मिल रहा है, ऐसी कोई तेज़ी मद्दी आज प्याज में हमें इंदौर मंडी में देखने को नहीं मिली है। आ, दोस्तों बात करें हम प्याज भाव की तो चलनसार जो प्याज है वो बिक रहे हैं सात रुपये से लगा करके ग्यारह और बारह रुपये तक। वहीं सुपर प्याज आज बिके हैं बारह रुपये से लगा करके तेरह चौदह रुपये तक। और दोस्तों एक्स्ट्रा सुपर प्याज जो है एक्सपोर्ट क्वालिटी है वो बिका है तेरह रुपये से लगा करके सोलह और सत्रह रुपये तक। यानी कि आज का जो टॉप मार्केट है वो सत्रह रुपये के आसपास रुका है, जैसा कि मैं रिपोर्ट बता रहा हूँ आपको ग्यारह बजे के आसपास की। तो अभी तक जो है सोलह और सत्रह के बीच में कुछ एक लोट वहाँ पर बिक चुकी है। वहीं दोस्तों अगर हम बात करें लिवाली की तो देसी प्याज में लिवाली थोड़ी ठीक देखने को मिली है आज, ऐसी कोई ज़्यादा भी खास लिवाली नहीं है, लेकिन हाँ एवरेज मालों में थोड़ी सी पकड़ हमें देखने को मिल रही है। बाकी लेवाली को हम जोशीला नहीं कह सकते, सामान्य लेवाली ही कह सकते हैं। अब दोस्तों हम बात करें नए प्याज की तो नए प्याज में दोस्तों आवक रही है तीस हज़ार कट्टों की समथिंग। वहीं बाज़ार की अगर हम बात करें तो नए प्याज में बाज़ार में मद्दी हम मान सकते हैं आज के मार्केट के अनुसार। तो ऊपर में दोस्तों टॉप जो क्वालिटी है वो बिकी है सत्रह रुपये, यानी कि एक्सपोर्ट क्वालिटी जो माल है नासिक प्याज का वो सत्रह रुपये के आसपास रुका जो है बिका है। वहीं ज़्यादातर जो प्याज है वो बिक रहे हैं पाँच रुपये से लगा करके दस रुपये तक, आ, कुछ एक लोड ग्यारह बारह तक भी गए हैं। बाकी दोस्तों सुपर प्याज की ज़्यादा वैल्यू बन रही की बन रही है, जो सूखा हुआ जो प्याज है, ड्राई प्याज है, वो बहुत अच्छे दामों पर बिक रहा है। लेवाली में जोश नहीं है नए प्याज में, बाकी पुराने में लेवाली थोड़ी ठीक हमें देखने को मिल रही है। किसान भाइयों ये थी इंदौर मंडी से प्याज की रिपोर्ट। उम्मीद करूंगा कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। और दोस्तों आज जो है मैं बदनावर से लाइव रहने वाला हूं, तो बदनावर मंडी से प्याज के भाव और वहां की विस्तृत जानकारी हम वीडियो के माध्यम से देखेंगे। सो मिलते हैं हम अगले वीडियो में एक नई लेटेस्ट जानकारी के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।